हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ERAWORLD के यूट्यूब चैनल में। संस्था से जुड़ने के लिए आप दिए गए स्क्रीन नंबर पे कॉल कर सकते हैं या एसएमएस कर सकते हैं। आज हम करंट अफेयर की जो श्रृंखला देखेंगे उसमें दिवस और उससे रिलेटेड जो महत्वपूर्ण थीम है उसके बारे में देखेंगे। जैसा कि पिछला पेपर, पेपर देखा गया है उसमें दो से तीन क्वेश्चन दिवस और उससे संबंधित थीम पर आ जाते हैं। इन्हीं आवश्यकताओं को देखते हुए संस्था ने ये करंट अफेयर की श्रृंखला चलाई है। आइए देखते हैं जो भी प्रश्न मई में दिवसों से संबंधित होंगे उन्हें एक और वीडियो के माध्यम से डिस्कस कर लिया जाएगा। अभी तक जो महत्वपूर्ण है उसके बारे में हम देखते हैं। क्षय रोग दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड टीबी डे जो होता है वह 24 मार्च को मनाया जाता है। विश्व क्षय रोग दिवस 2022 का जो विषय है टीबी को समाप्त करने हेतु निवेश करें और जीवन बचाएं, यानी वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे का जो इस बार का थीम है invest to end TB and save lives, यही थीम इस बार टीबी दिवस की रखी गई है। जैसा कि हम जानते हैं कि थीम को इंग्लिश में ही पूछने की परंपरा रही है, इसलिए संस्था ने प्रयास किया है कि आपको थीम लगभग उसी माध्यम में दिया जाए जैसा परीक्षा में पूछा जाता है। तो 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस यानी टीबी डे मनाया जाता है। इस बार की थीम यानी बाईस चौबीस मार्च को जो मनाया गया उसकी थीम रखी invest to end TB save lives, यह रखा गया है। और यह दिवस 1822 में क्षय रोग के, अ, बेसिलस नामक जीवाणु की खोज करने वाले डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने घोषणा किया था कि उन्होंने टीबी के कारण बढ़ने वाले जीवाणुओं की खोज कर ली है। इसी उपलक्ष्य में, इसी उपलक्ष्य में 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। और विश्व टीबी दिवस की जो 21 की थीम थी वो लास्ट ईयर पेपर में पूछा भी गया था। कौन सा कथन गलत है, हम देखते हैं कि कौन सा कथन गलत दिया गया है। तो विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2022 की जो थीम थी सभी के लिए समावेशी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, सभी के लिए क्या था, गुणवत्तापूर्ण inclusive quality education for all, यह किसके लिए थीम रखी गई थी, तो ऑटिज्म दिवस की थीम थी। जो ऑटिज्म दिवस मनाया जाता है वो सेकेंड अप्रैल को मनाया जाता है। कब, तो सेकेंड अप्रैल को ऑटिज्म दिवस मनाया जाता है। और विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2022 की मुख्य थीम अगर देखी जाए तो मेट्रोलॉजिकल डे 2022 की जो थी उसे थी early warning and early action, मतलब पूर्व चेतावनी और शीघ्र कार्यवाही, कार्यवाही दी गई है। तो जो विश्व अंतर्राष्ट्रीय दि-, मौसम दिवस मनाया जाता है वह कब मनाया जाता है? वह 23 मार्च को मनाया जाता है। तो 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस जो मनाया गया था उसकी थीम रखी गई थी early warning and early action. विश्व उपभोक्ता दिवस अधिकार दिवस 2022 की जो थीम रखी गई है वो है fair digital finance. Fair digital finance रखा गया है, यह भी कथन सत्य है। और जो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है वह 15 मार्च को मनाया जाता है। 15 मार्च को क्या मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। अगर राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस की बात की जाए तो यह हमारा 24 दिसंबर को मनाया जाता है। कब? 24 दिसंबर को। 24 दिसंबर को मनाया जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की जो थीम रखी गई थी वह बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग, चुनौती और अवसर। नहीं, ये कथन गलत है क्योंकि विज्ञान दिवस की थीम यह नहीं रखी गई थी। और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की जो थीम रखी गई थी, हम जानते हैं कि जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है वह 28 फरवरी को मनाया जाता है और इसकी जो थीम रखी गई थी भविष्य के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। एकीकृत दृष्टिकोण ये किसके लिए रखा गया था? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो हमारा 28 फरवरी को मनाया जाता है। और जो हमारी बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग और चुनौती के अवसर, यह अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस की थीम थी। अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस जो 21 फरवरी को मनाया जाता है, 21 फरवरी को उसकी थीम रखी गई थी। तो क्या रखी गई थी? बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग, चुनौती, चुनौतियां और अवसर। अच्छा, विश्व ऑटिज्म दिवस की थीम हमने देख लिया कि सभी के लिए समावेशी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। और विश्व मौसम विज्ञान दिवस की जो थीम थी चेतावनी और शीघ्र कार्यवाही रखी गई थी। विश्व उपभोक्ता दिवस की थीम हम जानते हैं फेयर डिजिटल फाइनेंस रखा गया था। अब पृथ्वी दिवस की बात करें तो अभी हाल ही में हमने 22 अप्रैल को 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस ऑर्गेनाइज किया है, मतलब मनाया है। तो 22 को जब मनाया गया है 22 अप्रैल को, तो उसकी जो थीम रखी गई है 22 अप्रैल को, तो थीम है invest in our planet. Invest in our planet किसकी थीम है? जो जो twenty second April, twenty second April को जो रखा वो विश्व पृथ्वी दिवस बनाया गया उसकी थीम रखी गई है। विश्व पृथ्वी दिवस 2070 में आधुनिक पर्यावरण आंदोलन के जन्म की वर्षगांठ का प्रतीक है। 1969 में क्या होता है, सैन फ्रांसिस्को में एक यूनेस्को सम्मेलन में शांति कार्यकर्ता जो जॉन मैकोलिन थे, उन्होंने पृथ्वी और शांति की अवधारणा का सम्मान करने के लिए एक दिन का प्रस्तावना रखा था, जिसे पहली बार 21 मार्च 2070 को मनाया जाएगा। और उत्तरी गोलार्ध में यह बसंत का पहला दिन माना जाता है, इसलिए इस दिवस को चुना गया था। तो विश्व पृथ्वी दिवस जो 22 अप्रैल को मनाया जाता है उसकी थीम है इन्वेस्ट इन our planet.
अब हम देखते हैं कि अप्रैल से संबंधित कौन से महत्वपूर्ण डे है और उसमें क्या थीम रखी गई है। तो हमने देखा कि सेकेंड अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म डे में अवेयरनेस डे मनाया जाता है। इन इसकी जो थीम रखी गई है inclusion in the work place, inclusion in the work place रखा गया है। फोर्थ अप्रैल को international day for mine awareness and assistance in mine action रखा गया है, जिसकी थीम है safe ground, safe steps and safe homes. ये किसकी है? International day for mine awareness. Fifth of April को तो बनाया गया है वो नेशनल मैरीटाइम डे मनाया गया है। नेशनल मैरीटाइम डे, इसकी जो थीम रखी गई है propelling India maritime no net zero, no net zero, यह किसकी थीम है? फिफ्थ ऑफ अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे की थीम रखी गई है। अच्छा, अब विश्व स्वास्थ्य दिवस यानी वर्ल्ड हेल्थ डे जो सेवन ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है, सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस जो मनाया गया है, उसकी थीम इंपॉर्टेंट है our planet our health. यह किसकी है? सेवन्थ अप्रैल को जो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया, our planet our health. Ninth April को वर्ल्ड होम्योपैथिक डे मनाया जाता है। होम्योपैथिक डे कब मनाया गया? तो नाइन्थ ऑफ अप्रैल को मनाया गया और इसकी जो हुई थीम रखी गई है homeopathy people choice for wellness, homeopathy people choice for wellness रखा गया है। किसकी? वर्ल्ड होम्योपैथिक डे की थीम रखी गई है। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? आइए देखते हैं कि कौन सा कथन निम्नलिखित में सत्य है। तो विश्व सामाजिक न्याय दिवस, विश्व सामाजिक न्याय दिवस 2022 की मुख्य विषय औपचारिक रोजगार के माध्यम से सामाजिक न्याय प्राप्त करना, achieving social justice through formal employment, यह थीम किसकी? विश्व सामाजिक न्याय दिवस की थीम रखी गई है। सेकंड सेंटेंस है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 की जो थीम रखी गई है gender equality today for a sustainable tomorrow, today और फॉर सस्टेनेबल टुमारो। ये दोनों ही थीम क्या है? सही है कि जो हमारी विश्व सामाजिक न्याय दिवस है उसकी थीम रखी गई है, वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे की थीम है achieving social justice through formal employment, और हमारा इंटरनेशनल वुमेन डे जो 8 मार्च को मनाया जाता है उसकी थीम है gender equality today for sustainable tomorrow रखा गया है। तो हमारे दोनों ही कथन क्या हो जाते हैं? सत्य हो जाते हैं। जो हमारा विश्व सामाजिक न्याय दिवस है यानी कि हमारा जो वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे है वह कब मनाया जाता है? तो 20 फरवरी को यानी 20 फरवरी को वर्ल्ड जस्टिस डे हमारा सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 20 ऑफ फेब को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है कि अंतरराष्ट्रीय शिक्षा दिवस की जो थीम है, इंटरनेशनल एजुकेशन डे की जो थीम रखी, changing course transforming education, changing course transforming education किसकी थीम है? तो इंटरनेशनल एजुकेशन डे की रखी गई है। बारहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2022 की जो मुख्य थीम थी, हम कब मनाया जाता है हमारा वोटर डे? तो वह 25 जनवरी को मनाया जाता है। तो 25 जैन को जो मनाया गया था राष्ट्रीय मतदाता दिवस, इसकी जो थीम रखी गई थी उस election inclusive accessible and participatory, इसकी थीम रखी गई थी, यानी चुनाव को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना। कैंसर दिवस की बात करें तो कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है। कब? फोर्थ ऑफ फेब को मनाया जाता है। इसकी जो थीम रखी गई है, इसकी थीम है close the care gap. Care में जो गैप होता है उसे क्लोज करना, यह किसकी थीम है? यह विश्व कैंसर दिवस की थीम है। और दिए गए सभी कथन क्या है? सही है, इनमें से गलत कुछ नहीं है। और इंटरनेशनल एजुकेशन डे की बात की जाए कि कब मनाया जाता है, तो एजुकेशन डे हमारा 24 मार्च को मनाया जाता है और उसकी जो थीम है चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन रखा गया है। इम्पोर्टेंट डे और थीम हम देख लेते हैं। अभी हमने अप्रैल का देखा था, अब हम मार्च में रिलेटेड जो सेलिब्रेट किए गए हैं डे और उनसे रिलेटेड थीम क्या है उसे देख लेते हैं। तो 1 मार्च को मनाया गया zero discrimination day. Zero discrimination यानी जीरो विभेदित विभेदीकरण दिवस। इसकी जो थीम रखी गई है remove law then that harm, remove law that harm, create law that empower, create law that empower किसकी डे? ये हमारे जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे की थीम रखी गई है। मनाया जाता है फर्स्ट ऑफ मार्च को। थर्ड मार्च को अगर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है थर्ड ऑफ मार्च को। इसकी जो थीम है recovering key species for ecosystem restoration. Restoration के लिए क्या है? Recovering key species for ecosystem restoration. यह थर्ड ऑफ मार्च में जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया गया उसकी थीम रखी गई। थर्ड मार्च को ही वर्ल्ड हियरिंग डे भी मनाया जाता है। क्या? वर्ल्ड हियरिंग डे, जो वर्ल्ड हियरिंग डे की थीम रखी गई to hear for life listen with care, hear for life and listen with care, ये किसकी है? वर्ल्ड हियरिंग डे की थीम रखी गई है। थर्ड ऑफ मार्च को मनाया जाता है। इंटरनेशनल वुमेन डे, जैसा कि हमने ऊपर भी देखा, एट्थ मार्च को मनाया जाता है। Gender equality today's for sustainable tomorrow theme रखी गई थी वुमेन्स डे की। और ट्वेंटी सेकेंड मार्च को वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस मनाया जाता है। तो विश्व जल दिवस की जो इस बार की थीम रखी गई थी ये ground water making the invisible visible, मतलब अदृश्य को सदृश्य में बदलना है। ये किसकी थीम है? विश्व जल दिवस की।
तेईस मार्च को देखें तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे बनाया गया है ट्वेंटी थर्ड मार्च को, और ट्वेंटी थर्ड मार्च को जो मेट्रोलॉजिकल डे मनाया गया उसकी थीम है early warning and early action. Early warning and early action for hydrometeorological and climate information for disaster risk reduction. Disaster risk reduction किसकी थीम रखी गई है? तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे जो 23 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे, जैसा हमने देखा कि टीबी डे कब मनाया जाता है, 24 मार्च को। Invest to end TB save life यह थीम रखी गई है 2022 की। अब विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन से ही हम देख लें कि 13 फरवरी को क्या मनाया जाता है? विश्व रेडियो दिवस। अच्छा, उसकी जो थीम और तथा विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस अभी हमने देखा कि 22 मार्च को मनाया जाता है, तो विश्व 22 मार्च के जल दिवस हमने लास्ट में ही देख लिया है, लास्ट क्वेश्चन में क्या इसका था कि हमें ग्राउंड वाटर को विजिबल करना है, किससे? इनविजिबल से। तो हमारे जो जल दिवस की थीम हो जाती है वो ground water making the invisible to visible होगा, यानी कि अदृश्य को सदृश्य बनाना, अदृश्य को सदृश्य बनाना या दृश्य बनाना। और रेडियो डे जो 13 मार्च को मनाया जाता है उसकी जो थीम रखी गई थी रेडियो और विश्वास रखा गया था। क्या रखा गया था? Radio and faith. इस बार रेडियो दिवस जो 13 फरवरी को मनाया जाता है उसकी थीम है क्या? Radio and faith. And water day जो 22 मार्च को सेलिब्रेट होता है ground water and making visible to invisible theme रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व हेपेटाइटिस दिवस जो 28 जुलाई को मनाया जाता है, हेपेटाइटिस दिवस की जो थीम है हेपेटाइटिस can not wait रखा गया है। क्या रखा गया है? हेपेटाइटिस can not wait. और कब मनाया जाता है? 28 जुलाई को मनाया जाता है। उसके बाद हम देखते हैं विश्व बाल दिवस, जो विश्व बाल दिवस 2021 में मनाया गया उसकी theme reimagining youth skill post pandemic. देखिए यहाँ पर स्किल की बात ही कर दी गई है, यहीं से हम समझ लेते हैं कि जो यह यह remaining youth skill post pandemic है यह विश्व युवा कौशल दिवस की थीम है, न कि विश्व बाल दिवस की। तो किसकी है? वर्ल्ड यूथ स्किल डे की जो थीम है वह है reimagining youth skill post pandemic रखी गई है वर्ल्ड यूथ स्किल डे की। और अगर हम विश्व बाल दिवस, विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड चिल्ड्रन डे जो मनाया जाता है वह हमारा 20 नवंबर को मनाया जाता है, 20 नवंबर को। और जैसा कि हम जानते हैं राष्ट्रीय बाल दिवस कब मनाया जाता है? 14 नवंबर को। तो जो विश्व बाल दिवस इस बार मनाया गया है उसकी अगर थीम को हम देखते हैं तो लिया है कि वर्ल्ड, हाँ, उसकी जो थीम बुक बच्चों के लिए बेहतर भविष्य, विश्व बाल दिवस की जो थीम रखी गई है उसकी थीम है better future for every child. Better future for every child किसकी है? तो वह विश्व बाल दिवस जो 20 नवंबर को मनाया गया है। हेपेटाइटिस can not wait, ये सही है, हेपेटाइटिस डे की जो थीम रखी गई है। तो आप फरवरी से रिलेटेड जो हमारी डेट थीम डेट है और उनसे रिलेटेड थीम है हम उन्हें देख लेते हैं। तो सेकेंड ऑफ फरवरी को हम जानते हैं सभी कि वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। क्या? वर्ल्ड वेटलैंड डे यानी विश्व आर्द्र भूमि दिवस। Wetland action for people and nature ये थीम रखी गई है फरवरी दो की जो हमारा विश्व आर्द्र दिवस मनाया गया। फोर फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे हमने मनाया कि बताया कि इसकी जो थीम है close for care gap, close close the care gap. Six फरवरी को international day of zero tolerance for female female genital mutilation की जो थीम रखी गई है वह है acceleration accelerating investment for end female genital and mutation. तो यह जो थीम रखी गई है वो हमारी सिक्स ऑफ फरवरी की रखी गई है। और टेन फरवरी में जो हमारा डे मनाया जाता है वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया जाता है। तो पल्सेस डे को क्या है कि pulses of empowering youth in achieving sustainable agri food system. तो विश्व दाल दिवस की जो हमारी थीम रखी गई है pulses to empowering youth in achieving sustainable agri food system रखा गया है। ग्यारह फरवरी को international day of women and girl in science मनाया गया। कब? ग्यारह फरवरी को। तो equity and diversity and inclusive water unities us, यह थीम रखी गई international day of women and girl in science की। वर्ल्ड रेडियो दिवस की थीम हमने देख ली कि रेडियो एंड ट्रस्ट रखा गया है। रेडियो दिवस जो तेरह फरवरी को मनाया जाता है। World day of social justice, social justice सामाजिक न्याय दिवस की theme achieving social justice through formal employment, यह हमने क्वेश्चन के माध्यम से भी देखा। इक्कीस फरवरी को इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे मनाया जाता है। इसकी जो थीम रखी गई using technology for multilingual learning challenges and opportunity, ये किसकी रखी गई है? इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे की रखी गई है। फर अट्ठाईस फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है, जिसकी थीम रखी गई थी integrated approach in S N T for sustainable future रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित पर विचार करें कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हम कब मनाते हैं?
तो ट्वेंटी फ़र्स्ट ऑफ़ जून को मनाते हैं। कब मनाते हैं? ट्वेंटी फ़र्स्ट जून को क्या मनाया जाता है हमारा योग दिवस। तो इसका जो मुख्य विषय था कल्याण के लिए योग, यानी योग फॉर वेलनेस रखा गया था। देखते हैं फिर विश्व शरणार्थी दिवस की जो थीम रखी गई थी, मुख्य विषय साथ हम स्वस्थ हों सीखे हम चमक चमक बिखेरे, यानी कि जो थीम रखी गई थी we learn to be healthy together we shine, we learn to be healthy together we shine, यह किसकी रखी गई थी? तो रिफ्यूजी डे की रखी गई थी। अगर वर्ल्ड रिफ्यूजी डे की बात की जाए कि कब मनाया जाता है रिफ्यूजी डे, तो रिफ्यूजी डे हमारा मनाया जाता है 20 जून को। हमने जाना कि 21 जून को क्या मनाया जाता है, योगा डे, और 20 जून को यानी उसके एक दिन पहले ही हम रिफ्यूजी डे मनाते हैं। इन दोनों की थीम हमारे पास जो क्वेश्चन में दिया गया है वो सत्य है कि हमारा अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस की थीम है योगा फॉर वेलनेस, और जो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे की थीम है वह है we learn to be healthy together we shine. ये दोनों ही कथन क्या है, सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि विश्व महासागर दिवस का थीम क्या रखा गया है। तो विश्व महासागर वर्ल्ड ओशियन डे की जो थीम है लाइफ एंड लाइवलीहुड रखा गया है। क्या है? लाइफ एंड लाइवलीहुड किसका रखा गया है? तो विश्व महासागर दिवस की थीम रखी गई है। नेक्स्ट जो हमारे पास है सेंटेंस, विश्व रक्तदाता दिवस की थीम देख ली जाए तो विश्व रक्तदाता दिवस 2021 की जो थीम रखी गई है रक्तदान करें और विश्व की धड़कन को जीवित करें रखा गया है, यानी donate blood and keep the heart beat of the world alive. ये किसकी? विश्व रक्तदाता दिवस की थीम रखी गई है। और वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे जो होता है वो फोर्टीन्थ जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? फोर्टीन्थ जून को मनाया जाता है। तो ये इसकी थीम रखी गई थी। अब निम्न में से एक और देखते हैं विश्व आत्महत्या, इसमें हमें सही नहीं है वो ढूंढना है। तो हम देखते हैं कि विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस की जो थीम थी वह थी transformer full system youth innovation for human and planetary health. यह किसकी थीम? विश्व आत्महत्या रोग आत्महत्या रोकथाम दिवस की थीम रखी गई थी। अगर देखें तो विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस जो मनाया जाता है 10 सितंबर को मनाया गया। इसके विषय की कार्यवाही के माध्यम से, इसका मुख्य विषय कार्यवाही के माध्यम से उम्मीद उत्पन्न करना रखा गया है। क्या रखा गया है कि कार्यवाही के माध्यम से its main theme generates hope through action. ये किसकी रखी गई है? तो विश्व आत्महत्या दिवस जो 10 सितंबर को मनाया जाता है उसकी थीम रखी गई थी। और जो थीम दी है कि transformer full system youth innovation for human and planetary health, यह किसकी? तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम रखी गई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम क्या थी? Transformer full system.
इसके साथ हमने देख लिया कि जो हमारा विश्व महासागर दिवस है वह कब मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड महासागर दिवस, और उसकी भी थीम हमने देखी कि जीवन, लाइफ एंड लाइवलीहुड रखा गया है। अब हम इम्पोर्टेंट डेट देख लेते हैं जो जनवरी से संबंधित है और उससे संबंधित जो थीम है। तो 15 जनवरी को आर्मी डे मनाया गया। कब मनाया? 15 जनवरी को आर्मी डे, और इसकी जो थीम थी in stride with the future. In stride with the future किसकी थीम है? आर्मी डे की, जो 15 जनवरी को मनाया गया। इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन, यह इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन 24 जनवरी को मनाया गया। इसका हमने क्वेश्चन में भी देखा, चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन इसकी थीम रखी गई है। 25 जनवरी को नेशनल वोटर डे मनाया गया। इसकी जो थीम है making election inclusive, accessible and participative, यह किसकी थीम है? नेशनल वोटर डे की थीम रखी गई। 25 जनवरी को rural and community centre tourism day भी मनाया गया, जिसकी थीम है rural and community centre tourism रखा गया है। 27 जनवरी को इंटरनेशनल कस्टम डे मनाया गया है। इसकी थीम है scaling up customs digital transformation by embracing a date या culture and building a data और इकोसिस्टम, यह थीम रखी गई इंटरनेशनल कस्टम्स डे की। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, विश्व मस्तिष्क दिवस की मुख्य विषय और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस का मुख्य विषय क्या था, मतलब क्या थीम रखी गई थी। तो यहाँ पर हम दो देखेंगे कि जो हमारा विश्व मस्तिष्क दिवस और जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, तो स्टॉप मल्टीप्लाई स्क्लेरोसिस यह रखा गया है विश्व मस्तिष्क दिवस की थीम। तो किसकी थीम है? विश्व मस्तिष्क दिवस की थीम रखी गई है, जो मनाया जाता है हमारा 22 जुलाई को। कब मनाया जाता है? तो 22 जुलाई को जो मनाया गया है उसकी थीम है स्टॉप मल्टीपल स्क्लेरोसिस। और उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, इंटरनेशनल पीस डे की बात करें तो यह मनाया जाता है हमारा 21 सितंबर को, यानी 21 सितंबर को जो मनाया गया उसकी थीम क्या है? तो recovering better for an equitable and sustainable world रखा गया है। क्या? Recovering better for an equitable and sustainable world किसकी रखी गई है? तो इंटरनेशनल पीस डे की थीम 2022 की रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखते हैं कि क्या रखा गया है। अच्छा, एक और भी हमारे पास महत्वपूर्ण है कि नेशनल आयुर्वेदिक डे जो है, जैसे आयुर्वेदिक डे, अभी हमने पीछे होम्योपैथिक डे देखा था, यहाँ हम आयुर्वेदिक दिवस जो रखा गया है इसकी क्या थीम रखी गई है? तो आयुर्वेदिक दिवस की जो थीम है, पोषण के लिए आयुर्वेद, और नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस का मुख्य विषय स्वस्थ भारत स्वस्थ ग्रह रखा गया है। तो नेशनल आयुर्वेदिक डे की जो थीम रखी गई है वो क्या है? पोषण के लिए आयुर्वेद रखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं हम कि निम्नलिखित में से वन्य जीव दिवस, हमने वन्य जीव दिवस की थीम जो है वह क्या रखी गई थी? तो वन्य जीव दिवस की जो थीम है रिकवरिंग, हमने पहले भी देखा कि तीन मार्च को मनाया गया था। रिकवरिंग की स्पीसीज फॉर इकोसिस्टम इंस्टॉलेशन किसकी थीम है? तो विश्व वन जीव जीव दिवस की जो थर्ड ऑफ मार्च को मनाया गया। विश्व आर्द्र भूमि दिवस जो सेकेंड ऑफ फरवरी को मनाया जाता है, कब? सेकेंड फरवरी को। उसकी थीम है wetland action for people and nature. Wetland action for people and nature यह विश्व आर्द्र भूमि दिवस की थीम रखी गई है जो मनाया गया सेकेंड फरवरी को। सेकेंड फरवरी को मनाया गया। और विश्व वन दिवस थ्री मार्च थर्ड मार्च को मनाया गया, जिसकी थीम है रिकवरिंग की रिकवरिंग की फॉर इकोसिस्टम इंस्टॉलेशन। इस प्रकार से हमारे जो क्वेश्चन है वो यहाँ तक है। अब आइए कुछ और डेट देख लेते हैं जो हमारे दिसंबर से रिलेटेड है। हमने जनवरी तक की डेट देखी, अब हम देखते हैं कि दिसंबर में कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट डेट है जो मनाएगा और उसकी क्या थीम है। तो हम जानते हैं एक दिसंबर को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। End inequality and end equalities and end AIDS, ये किसकी थीम थी? तो विश्व कैंसर दिवस की थीम थी। थर्ड ऑफ दिसंबर को मनाया गया क्या? हैंडीकैप्ड डे, मतलब विश्व अपंगता दिवस मनाया गया। International day for person with disabilities, ये थर्ड ऑफ थर्ड ऑफ दिसंबर को मनाया गया। इसकी जो थीम रखी गई है वो हम देखते हैं sustainable post of COVID nineteen world, यानी क्या है कि leadership and participation of person with disabilities toward an inclusive, accessible and sustainable post COVID nineteen world रखा गया है। पाँच दिसंबर को देखें तो हमारा वॉलंटियर डे मनाया जाता है। कब? पाँच दिवस, पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। तो volunteer now for our common future, volunteer now for our common future, यह थीम रखी गई पाँच दिवस, पाँच दिसंबर के इंटरनेशनल वोटर डे की। अब दिसंबर पाँच में वर्ल्ड सॉइल डे भी यानी मृदा दिवस मनाया गया। इसकी जो थीम है health soil salinization, salinization and boost soil productivity, यह थीम रखी गई है विश्व मृदा दिवस की। दिसंबर नौ में इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया गया। एंटी करप्शन डे तो उसकी जो थीम है your right your ray your role, say no to corruption. Say no to corruption किसका थीम है? इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे की थीम जो 9 दिसंबर को मनाया जाता है उसकी रखी गई है। ह्यूमन राइट डे हम जानते हैं टेंथ ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है। क्या? Human right day. Human right day क्या है? Equality, reducing inequality, advancing human right, ये थीम रखी गई है human right, human right day की। फिर 18 दिसंबर को जो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे मनाया गया है उसकी जो थीम रखी गई है, तो इंटरनेशनल मैरीटाइम डे जो 18 दिसंबर को मनाया गया उसकी थीम है harnessing the potential of human mobility. Mobility रखा गया किसका? माइग्रेंट डे की रखा गया। 24 दिसंबर को हमने पहले भी बताया नेशनल कंज्यूमर डे मनाया जाता है। नेशनल कंज्यूमर डे की जो थीम थी be aware of your right, be aware of your right रखा गया। और 25 दिसंबर को हम जानते हैं अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। और इस गुड गवर्नेंस डे की जो थीम है वह है गुड गवर्नेंस वीक। कब से कब तक? तो 20 टू 25 दिसंबर। और प्रशासन गांव की ओर कहा किसकी थीम रखी गई है? तो गुड गवर्नेंस डे की थीम रखी गई है। तो हमारी कंज्यूमर डे की जो डेट है, थीम है be aware of your right, यह बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और हमने पहले बात किया कि विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है ये आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे कि कब वर्ल्ड कंज्यूमर डे सेलिब्रेट किया जाता है। इसी के साथ जो हमारी इम्पोर्टेंट डे और उससे संबंधित थीम थी वो समाप्त हो जाता है। और इस और नेक्स्ट में हम जो हमारा बचे हुए मई की थीम है, मतलब जो नए डाटा आने हैं उसकी चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।